नमस्कार दोस्तों, प्रीति किचन में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बनाएंगे दलिया की ऐसी रेसिपी जो सुबह के नाश्ते के लिए दलिया सबसे अच्छा एक स्रोत है। दलिया से सेहत के लिए बहुत फ़ायदेमंद माना जाता है। दलिया में calcium, magnesium, phosphorus, thiamine, folate, iron, protein, fibre जैसे पोषक तत्व होते हैं। दलिया एक ऐसा नाश्ता है जो आपको दिन भर एनर्जी के साथ-साथ आपको लंबे समय तक भूख भी नहीं लगती। दलिया के सेवन से आप दिन भर खुद को बहुत एनर्जी से महसूस करेंगे। इतना ही नहीं, ये पाचक तत्व भी बहुत अच्छा होता है और वज़न कम करने के लिए बहुत मददगार होता है। आप इसमें बहुत सारी सब्जियां भी ऐड कर सकते हैं। आप इसको नमकीन दलिया या मीठा दलिया जैसा आपको पसंद हो उसको अपने डाइट में शामिल कर सकते हैं। तो दलिया के बहुत सारे फ़ायदे हैं। आज हम बनाएंगे नमकीन दलिया, तो चलिए देखते हैं। इसके लिए मैंने लिया है टमाटर। तो मैंने ये एक कटोरी यानी दो मीडियम साइज़ के टमाटर लिए थे, एक आलू लिया है, एक कटोरी लिया है दलिया और आधा कटोरी ली है मूंग की दाल। आप इसको कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं और अगर मूंग की दाल नहीं डालना चाहते तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। साथ में मैंने थोड़ी सी ली है शिमला मिर्च, मीठी नीम, दो हरी मिर्च और थोड़ा सा अदरक। दाल को मैंने अच्छी तरह से धो लिया है। अब एक कुकर में हम मैंने शुद्ध घी डाला है, तो यहाँ दो चम्मच शुद्ध घी लिया था। इसमें थोड़े से डाल देंगे हम राई, थोड़े से डाल देंगे हम इसमें जीरे, और जब ये अच्छी तरह से चटक जाएंगे तो मैंने इसमें ऐड कर दिया है आलू। साथ में ही मैंने थोड़ी सी लाल मिर्च भी ली है। अब इसमें डाल देंगे हम अपनी करी पत्ता, मीठी नीम और शिमला मिर्च, हरी मिर्च। इसको अच्छी तरह से चला लेते हैं। इसके बाद हम इसमें डाल देंगे टमाटर और इन सबको, सारी सब्जियों को अच्छी तरह से मिला लेंगे। एक दो मिनट अच्छी तरह से गलने देंगे। अब इसमें मैंने डाल दिया है एक चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच सफ़ेद नमक। नमक आप कम ज़्यादा अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कर सकते हैं। एक चौथाई भाग डाल दिया है मैंने इसमें काली मिर्च का पाउडर, एक चौथाई भाग डाल दिया है मैंने इसमें लौंग का पाउडर, थोड़ी सी डालेंगे इसमें लाल मिर्च और एक चम्मच ही मैंने इसमें डाल दिया था सौंफ का पाउडर। अगर आपको काली मिर्च और लौंग पसंद नहीं है तो आप स्किप कर सकते हैं, लेकिन इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। इन सबको अच्छी तरह से मिला के अब इसके बाद हम इसमें डाल देंगे दाल। तो मैंने पूरी दाल इसमें डाल दी है। आप चाहें तो दलिया को आ, मैंने इसको पहले से ही सेक लिया था, तो ये शुद्ध घी में अच्छी तरह से सेका हुआ है। अब इसमें मैंने डाल दिया है पानी। तो मैंने यहाँ ग्लास के हिसाब से साढ़े तीन ग्लास पानी डाला है और इसको सबको अच्छी तरह से मिला देंगे। मैंने इसमें हींग डालना भूल गई थी, तो आप इसमें स्टार्टिंग में ही हींग डालिए, हम इसमें बाद में भी हींग डाल देते हैं। अच्छी तरह से मिला के हम कुकर का ढक्कन लगा देंगे और इसको दो और तीन सीटियों पर आने पर बंद कर देंगे। इसमें सीटियाँ आ गई हैं, मैंने कुकर बंद कर दिया है और जब ठंडा हो जाएगा तो हम इस कुकर को खोल लेते हैं।
तो हमारी बहुत अच्छी खिचड़ी बनकर तैयार है। आप गाढ़ी और पतली अपने हिसाब से कर सकते हैं। तो हमारी फटाफट से ही बहुत पौष्टिक हेल्दी खिचड़ी बनकर तैयार है। खिचड़ी को हमें अपने डेली रूटीन में ज़रूर शामिल करना चाहिए। 100 गुणों से भरपूर खिचड़ी हमें बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है हमारे लिए। और दलिया की खास बात यह है कि आप इसको दाल के साथ भी बना सकते हैं। आपको जो जो सब्जियां पसंद हो आप सब्जियों को ले सकते हैं, कम ज़्यादा कर सकते हैं। और घी इसमें ज़रूर शामिल कीजिए, इससे इसका टेस्ट भी बढ़ जाता है और ये दुगना फ़ायदा करती है फिर हमारे शरीर के लिए। दलिया को हम मीठा दलिया भी बना सकते हैं, दूध के साथ, शक्कर के साथ, या फिर घी शक्कर के साथ, या फिर गुड़ के साथ भी इसको एंजॉय कर सकते हैं। शेयर कीजिए, मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। तो मिलते हैं हम अपनी अगली वीडियो में अगली रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।